स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dagar education में। आज हम क्लास ट्वेल्थ बुक अंतरा की कविता दूसरी करेंगे, जिसका नाम है सरोज स्मृति। पहले वाले पार्ट में हमने सूर्यकांत त्रिपाठी जी का जीवन परिचय किया था और गीत गाने दो कविता की थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो पहले आप वो वीडियो देख लीजिए और फिर उसका सेकंड पार्ट ये देखना। सबसे पहले कविता का सारांश देखते हैं कि कविता के अंतर्गत क्या क्या चीज़ें हैं। सरोज स्मृति एक शोक गीत है। इसके अंतर्गत निराला जी ने अपनी पुत्री की याद को दर्शाया है कि वो किस तरीके से अपनी पुत्री को याद करते हैं और उनके विवाह का वर्णन करते हैं। इस कविता में कवि ने अपनी पुत्री के विवाह का पूरा वर्णन किया है कि किस तरीके से उन्होंने अपनी पुत्री का विवाह संपन्न कराया था। यह हिंदी का सबसे बड़ा शोक गीत है और इस शोक गीत की कुछ ही पंक्तियां हमारी पुस्तक में लिखी गई हैं जो हम पढ़ेंगे। निराला जी की बेटी का विवाह अन्य विवाहों की तरह नहीं हुआ था, यानी जिस तरीके से उन्होंने अपनी पुत्री का विवाह किया था अन्य विवाह उस तरीके से नहीं होते। इन्होंने बहुत अलग तरीके से अपनी पुत्री का विवाह किया था। वो मैं आपको आगे बताऊंगी कि उन्होंने किस तरीके से अपनी पुत्री का विवाह और विवाहों से हटकर किया था। निराला जी ने इस कविता के माध्यम से सरोज के विवाह का पूरा दृश्य दिखाया है, यानी उन्होंने अपनी पुत्री का विवाह किस तरीके से संपन्न कराया, उन्होंने हर एक विधि को इसके अंतर्गत बताया है। निराला जी ने माता-पिता दोनों का फर्ज निभाया है, क्योंकि निराला जी की पत्नी का देहांत बहुत पहले ही हो गया था और उनकी पुत्री का विवाह बाद में हुआ था, तो उन्होंने सारे कर्तव्य खुद ही निभाए थे। यानी माता और पिता के जो भी कर्तव्य होते हैं, जो भी उनका फर्ज होता है, वो उन्होंने ही निभाया था। अब बात कर लेते हैं कविता की। सबसे पहले दो पंक्तियों में क्या कहते हैं निराला जी। देखा विवाह अमूल नवल, मुझ पर शुभ पड़ा कलश का जल। इसके अंतर्गत जो निराला जी हैं वो कहते हैं कि पुत्री सरोज का विवाह एक अलग पद्धति से संपन्न हुआ है। उन्होंने माता और पिता दोनों का फर्ज अपने आप ही निभाया है। एक विधि होती है विवाह के समय जिसके अंतर्गत कलश के पानी को इधर-उधर छिड़काया जाता है, वह विधि भी निराला जी ने स्वयं ही की थी। देखती मुझे तू हंसी मंद, होठों में बिजली फंसी संपंद। इसके अंतर्गत निराला जी क्या कहते हैं अपनी पुत्री के बारे में कि इस अवसर पर तू मेरी ओर देखकर मुस्कुराई थी, यानी वो अपनी पुत्री को याद करते हुए कहते हैं कि जब तेरा विवाह हो रहा था उस समय तू मुझे देखकर मुस्कुराई थी और तेरे होठों पर ऐसा लग रहा था कि बिजली की लहर दौड़ रही थी और तेरे होठों पर वो बिजली की लहर बिल्कुल स्पष्ट रूप से दिखाई दे रही थी। आगे निराला जी कहते हैं कि उर में भर झूली छवि सुंदर, प्रिय की ए शब्द श्रृंगार मुखर। इसके अंतर्गत निराला जी कहते हैं कि तुम्हारे श्रृंगार में तुम्हारे पति की सुंदर छवि उभर कर दिखाई दे रही थी, तेरा दाम्पत्य भाव मुखर हो रहा था। देखो बच्चे, दाम्पत्य भाव वो भाव होता है या वो जीवन होता है जो कि विवाह के बाद पति पत्नी एक साथ जीवन जीते हैं या जो जीवन व्यतीत करते हैं, वही जीवन दाम्पत्य भाव कहलाता है।
तुम उस जीवन को जीने के लिए तैयार हो रही थी और वह खुशी तुम्हारे चेहरे पर बिल्कुल स्पष्ट रूप से दिखाई दे रही थी। अगली दो पंक्तियों में कवि कहते हैं कि तू खुली ए अछुआस संग, विश्वास तब बंद अंग अंग। इसके अंतर्गत निराला जी कहते हैं कि एक गहरी सांस लेकर तुम मानो प्रसन्न हो उठी थी और तेरा एक एक अंग भविष्य के विश्वास की आशा में बंधकर खुशी से झूम उठा था। कहने का तात्पर्य यह है कि उसकी पुत्री विवाह के लिए बिल्कुल खुश थी और वह खुशी उसके चेहरे पर दिखाई दे रही थी। आगे निराला जी कहते हैं कि नत नयनों से आलोक उतर, कापा अंधेरों पर थर थर थर। कहने का तात्पर्य यह है कि नीचे की ओर झुकी हुई आंखों से प्रकाश की रेखा उतरकर उसके होठों पर कांप रही थी, यानी जो पुत्री के अंदर जो लज्जा थी, जो संतोष था, वो उसकी आंखों में बिल्कुल चमक रहा था। कुछ समय बाद वह चमक पुत्री की आंखों से होती हुई उसके होठों पर दिखाई दे रही थी। देखो मैंने वह मूर्ति धीती, मेरे वसंत की प्रथम गीति। इसके अंतर्गत निराला जी कहते हैं कि उस समय मैंने ये देखा कि उसके जीवन के वसंत की पहली गीत की प्यास उस मूर्ति में साकार हो उठी। कहने का तात्पर्य यह है कि यह एक पहली ऐसी वसंत थी जो उसकी प्यास उसकी पुत्री के रूप में एक साकार हो उठी थी। यानी जो पुत्री थी वो इतनी सुंदर लग रही थी मानो कि वह वसंत की पहली प्यास हो, और यहाँ पर वो मूर्ति अपनी पुत्री को बोल रहे हैं। उस समय कवि को अपनी प्रिया का स्मरण हो आता है। कहने का तात्पर्य यह है कि निराला जी को अपनी पुत्री के अंदर अपनी पत्नी की जो छवि है वो दिखाई देती है। अगली पंक्तियों में निराला जी कहते हैं कि श्रृंगार रहा जो निराकार, रस कविता में अचवसित आधार, गया स्वर्गीय प्रिया संग, भरा पुराणों में राग रस। पुत्री सरोज की विवाह के अवसर पर निराला अपनी पुत्री को संबोधित कर रहा है कि अब तक मैंने अपनी कविता में श्रृंगार रस वर्णन में सौंदर्य के जिस निराकार भाव की अभिव्यक्ति की है, यानी जो सौंदर्य जिसका कोई आकार नहीं होता, मैंने अब तक अपनी कविताओं में यही चीज़ बताई है, या जो सुंदरता होती है वह निराकार है, उसका कोई आकार नहीं है। अब तक मैंने सभी कविताओं में यही बताया है, लेकिन अब वह आकार मेरे सामने है मेरी पुत्री के रूप में। कहने का तात्पर्य यह है कि सौंदर्य है, जो सुंदरता है, उसने अब एक आकार ले लिया है मेरी पुत्री के रूप में। यहाँ पर वो अपनी पुत्री की जो विशेषता है वो बता रहे हैं कि वो इतनी सुंदर लग रही है, उसके अंदर इतना सौंदर्य दिखाई दे रहा है कि जिस सौंदर्य को मैं निराकार बताता आ रहा था, अब उस सौंदर्य ने एक आकार ले लिया है मेरी पुत्री के रूप में। फिर निराला जी बताते हैं कि जिस समय उन्होंने अपनी पत्नी के साथ मिलकर प्रेम गीत को गाया था, वह आज भी उसके प्राणों में अनुरागपूर्ण उपहास का संचार कर रहा है। कहने का तात्पर्य यह है कि जो गीत उसने अपनी पत्नी के साथ गाया था वही गीत आज उसके सामने अनुराग रूप में प्रकट हुआ है। अगली दो पंक्तियों में निराला जी कहते हैं कि रति रूस प्राप्त कर रहा वही, आकाश बदलकर बना माही। यह शब्द कवि की श्रृंगार से पूर्ण कर्ताओं तथा उसकी पुत्री सरोज की ओर संकेत करते हैं। यानी यहाँ पर वो अपनी पुत्री की ओर संकेत करते हुए कहते हैं कि इतनी सुंदर वो लग रही हैं कि वो अपनी पुत्री को ही क्या बता रहे हैं, श्रृंगार से पूर्ण, यानी जो श्रृंगार है वो पूरी तरीके से पूरा है। कवि के अनुसार वह अपनी कविताओं में श्रृंगार भाव को युक्त कल्पनाएं किया करता था, केवल कल्पनाओं के रूप में बताता था, लेकिन जब वे नववधू के रूप में अपनी पुत्री को देखता है तो उसे लगता है कि उसकी पुत्री के सौंदर्य में वह कल्पनाएं साकार हो गई हैं, यानी वो अब वो वास्तव में उन चीज़ों को देख रहे हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि आकाश को वो श्रृंगार भाव से युक्त कल्पनाएं, यानी जो आकाश है वो क्या है, श्रृंगार भाव से बिल्कुल युक्त है, कल्पनाएं हैं, तथा माही के रूप में वे अपनी पुत्री सरोज की ओर संकेत कर रहे हैं कि वो इतनी सुंदर लग रही हैं। हो गया ब्याह आतिथ्य स्वजन, कोई थे नहीं न आमंत्रण, ना भेजा गया विवाह आग, भर रहा न घेर निशी दिवस जाग। इन पंक्तियों में निराला जी कहते हैं कि उनकी पुत्री का विवाह बिल्कुल अलग तरीके से हुआ था। उस विवाह के अंदर कोई भी सगा संबंधी नहीं था, क्योंकि किसी को भी आमंत्रण नहीं भेजा गया था। इस प्रकार विवाह के अवसर पर कन्या के घर में जो रात दिन का राग होता है, जो गीत संगीत बजाया जाता है, जो जागरण होता है, वो उस तरीके का जो माहौल था वो बिल्कुल भी नहीं था। अगली पंक्तियों में निराला जी कहते हैं कि प्रिय मौनिक संगीत भरा, नवजीवन के स्वर पर उतरा। कहने का तात्पर्य यह है कि बिना मांगलिक गीतों के एक नया जीवन शुरू हो रहा था। इस विवाह में किसी भी प्रकार के मांगलिक गीत नहीं गाए गए थे जो शुभ अवसर पर गाए जाते हैं। यानी विवाह तो हो रहा था, लेकिन उस विवाह को दर्शाने के लिए, अपनी खुशियां व्यतीत करने के लिए किसी भी तरीके का जो उत्सव था वो नहीं मनाया जा रहा था। अब अब हम कविता के विशेष की बात कर लेते हैं कि इस कविता में जो विशेष है वो क्या है। इस कविता में करुणा भाव की प्रधानता है, यानी कवि ने अपनी पुत्री की याद में यह कविता लिखी थी कि वो किस तरीके से उनको याद करते हैं और उनके विवाह की जो यादें हैं वो बताते हैं।
कविता कवि ने अपनी स्वर्गीय पुत्री सरोज की याद में लिखी है। वो अपनी पुत्री को याद करके इस पूरी कविता को लिखते हैं। यह कविता खड़ी बोली में लिखी गई है। अनुप्रास अलंकार का सबसे ज़्यादा प्रयोग किया गया है। साथ ही साथ यह कविता संगीतात्मक है, यानी हम इसको संगीतात्मक गा सकते हैं। यह एक इस प्रकार की कविता है जिसमें निराला के जीवन का ढंग भी आ गया है, यानी किस तरीके से उन्होंने अपनी पुत्री की शादी की और वो विवाह बिल्कुल अन्य विवाहों से बिल्कुल अलग था। यहाँ पर हमारी कविता ख़त्म होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।